इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे CLASS 12th की एक्सरसाइज 5.2 का क्वेश्चन नंबर थ्री। क्वेश्चन है, हमें डिफरेंशिएशन निकालना है sine a x plus b का। तो स्टूडेंट हमें ये पता है कि साइन का यानी साइन एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है, कॉस एक्स होता है। तो हमारे पास में क्या है यहाँ पे, sine a x plus b है, तो यानी इस वाले टर्म को हम क्या मान सकते हैं, अभी फिलहाल एक्स मान सकते हैं। तो sine a x plus b क्या क्या हो जाएगा, cos a x plus b, cos a x plus b. तो यानी फर्स्ट टर्म का हमारे पास में आ जाएगा। तो हम यहाँ लिख सकते हैं d over d x of sine a x plus b, ठीक है, a x sine a x plus b. तो साइन एक्स का क्या होता है, कॉस एक्स। तो कॉस एक्स की जगह पे ए एक्स प्लस बी है तो हम ए एक्स प्लस बी रख देंगे। अब स्टूडेंट जिस टर्म का हम नहीं कर पाए, यानी हम ए एक्स प्लस बी का अभी डिफरेंशिएशन नहीं कर पाए, सिर्फ अभी किसका हुआ है, साइन एक्स का हुआ है, तो ए एक्स प्लस बी का फिर होगा। तो हम यहाँ लिखेंगे d over d x of a x plus b. तो इसका तो डिफरेंशिएशन हो चुका है तो इसको एज इट इज लिखेंगे cos a x plus b dot. अब ए एक्स प्लस बी का फिर करेंगे तो ए एक्स का क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। तो ए एक्स का क्या हो गया, ए, जिसको हमने बाहर लिख दिया, यानी मल्टीप्लाई में है तो कहीं पे भी लिख सकते हैं, तो ये हमारा हो गया ए, ये बाहर लिख दिया। और बी का डिफरेंशिएशन होगा तो वी क्या है यहाँ पे, कांस्टेंट है, बी क्या है, कांस्टेंट है, और कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन कितना होता है, जीरो, तो प्लस जीरो, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। तो हमारा आंसर हो जाएगा यही a cos a x plus b, ये हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा। तो thank you for watching this video, मिलते हैं अगले वीडियो में।